अस्सलामुअलैकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सब लोग ठीक ठाक होंगे। ईद आपकी अच्छी गुजरी होगी। अब हम तैयारी की तरफ आते हैं और अपने नाइन्थ और टेंथ की जो एडवांस तैयारी होती है, जो आपकी वेकेशंस के टाइम पे करनी चाहिए। मैंने स्टूडेंट्स को देखा है बहुत टाइम वेस्ट करते हैं, तो ये तीन महीने का टाइम वेस्ट ना करें। जो नाइन्थ के स्टूडेंट्स हैं, मतलब जो अभी एट्थ से नाइन्थ में आने वाले हैं, वो अपनी नाइन्थ की प्री नाइन्थ की जो तैयारी है वो स्टार्ट कर दें, और जो नाइन्थ से टेंथ में जाने वाले हैं वो अपनी टेंथ की तैयारी स्टार्ट कर दें। इसी तरह same goes with first year and second year students, वो अपना टाइम बिल्कुल ज़ाया ना करें और अपनी तैयारी को अच्छा बना रहे। तो आज मैं आप लोगों को 9th class Pak studies के चैप्टर नंबर वन के इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चंस जो है वो शेयर करूँगी। पाक स्टडीज़ आपका एक कंपलसरी सब्जेक्ट है, आप लोगों को इसको बिल्कुल इग्नोर नहीं करना चाहिए। एंड पे जो है जब आप पे एकदम से बर्डन आता है, प्रेशर आता है किसी चीज़ का, फिर आप लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, फिर आप कहते हैं ये तो बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, पूरी बुक की बता देते हैं, या फिर ये तो बहुत सारे चीज़ें हैं, ये तो इतना ज़्यादा मटेरियल है, हम इसको कैसे सॉल्व करें। तो मैंने सोचा कि आप लोगों का और अपना आप लोगों का जो है वो ज़्यादा भला कर दूँ, और अपना तो यही है कि मैं आपका भला करना चाहती हूँ, तो आप लोगों को मैं चैप्टर वाइज लाइटर मोड पे थोड़े थोड़े क्वेश्चंस करके बताऊँगी जो हम लोग डेली बेसिस पे करेंगे। नाइन, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ तमाम क्लासेस के क्वेश्चंस जो है मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। हर चैप्टर के, हर सब्जेक्ट के, हर चैप्टर के क्वेश्चन जो है मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो फिलहाल अभी पाक स्टडीज़ की बात करते हैं और मैं 9th class के पाक स्टडीज़ का चैप्टर नंबर वन के इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चंस बताऊंगी। स्क्रीन पे आपको उर्दू और इंग्लिश दोनों में मिल जाएंगे क्वेश्चंस, तो आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हैं। और मगर मैं जो है वो उर्दू में बोलूँगी क्योंकि मेजॉरिटी नाइन्थ क्लास में स्टूडेंट्स जो है वो उर्दू में पाक स्टडीज़ रखना प्रेफर करते हैं as compare to English. English में भी बहुत सारे स्टूडेंट्स रखते हैं, मगर उर्दू में ये होता है कि आपको आसानी भी होती है और आपको मार्क्स रिडक्शन की टेंशन भी नहीं होती। तो मैं दोनों आपको स्क्रीन पे नज़र आ जाएंगे, इंग्लिश उर्दू दोनों में लिखे होंगे, तो आप लोग वो चेकआउट कर सकते हैं। तो स्क्रीन पे देखें, आपको चैप्टर नंबर वन के इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चंस बताऊंगी, जो आपका सबक नंबर वन है इसके इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन। अच्छा, लॉन्ग क्वेश्चंस मैं अलग से बनाऊंगी, मगर अभी हम लोग बात करेंगे सिर्फ और सिर्फ शॉर्ट क्वेश्चंस की, जिसको हम लोग मुख्तसर सवाल कहते हैं। शॉर्ट क्वेश्चन का पोर्शन एक लेंथी पोर्शन होता है और कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो मैं आपको बाद में बताऊंगी। पहले हम इसके क्वेश्चंस पे आते हैं कि जैसे नंबर वन पे है कि चौधरी रहमत अली कब पैदा हुए और इन्होंने कहाँ से तालीम हासिल की। चलिए, ये पहला क्वेश्चन है, इसलिए मैं आपको इंग्लिश में वो बोल के सुना देती हूँ कि when was Chaudhry Rahmat Ali born and where did he get his education. ठीक है, कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताइएगा आंसर अगर किसी को आता है तो। इसके बाद नेक्स्ट है, नज़रिया के चार माखेज़ तहरीर करें। ठीक है, नज़रिया क्या है, आइडियोलॉजी क्या है, इसके आपने सोर्स ऑफ थ्योरी जो है वो फोर पॉइंट्स आपने मेंशन करने हैं। उसके बाद नेक्स्ट है write four elements of Pakistan ideology, नज़रिया पाकिस्तान के चार अनासर तहरीर करें। इसके बाद है हिंदुस्तान में ईस्ट इंडिया कंपनी के मुसलमानों पर कौन से दो मनफी असरात पड़े।
उसके बाद नेक्स्ट है अकायद से क्या मुराद है। अकायद का मतलब होता है बिलीफ्स, ठीक है। अकायद से क्या मुराद है। नज़रिया पाकिस्तान की तारीफ़ करें। उसके बाद है चार अरकान इस्लाम तहरीर कीजिए, ठीक है। इस्लाम के फोर पिलर्स कौन से हैं वो आपने बताने हैं, इसको इसके नाम तहरीर करने हैं, ठीक है। शॉर्ट है तो शॉर्ट में बताना है, लॉन्ग में नहीं ज़्यादा बताना। उसके बाद कायद आज़म यकम जुलाई नाइनटीन फोर्टी एट को स्टेट बैंक का इफ्तिताह करते हुए क्या फरमाया था। कायद आज़म ने जब स्टेट बैंक का इफ्तिताह किया था पाकिस्तान में 1948 में, तो उन्होंने क्या क्या चीज़ें बोली थी वो आपने एक दो पॉइंट्स बताने हैं। दो कौमी नज़रिया का नस्ब लैन क्या था वो आपने बयान करना है। उसके बाद कायद आज़म ने कौमियत के हवाले से क्या फरमाया, दो कौमी नज़रिए से क्या मुराद है, अल्लामा इकबाल ने अलग रियासत का तसव्वुर कब और कहाँ पेश किया, नज़रिया की तारीफ़ कीजिए। सर सैयद अहमद ख़ान ने मुसलमानों को सियासी तरक्की की राह कैसे हमवार की, अकीदा तौहीद से क्या मुराद है, अकीदा रसालत से क्या मुराद है, अदल इंसाफ के बारे में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, उन्नीसवीं सदी में बर्रे सग़ीर पाको हिंद की दो हिंदू तहरीकों के नाम लिखे, ठीक है। उसके बाद है अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने अपनी शायरी में किन अल्फाज में मसावात का इजहार किया, अब या फिर अब या फिर कभी नहीं, ये जो स्टेटमेंट है, पैम्फलेट है, किताबचा, कब और किसने जारी किया था, शादी प्रोग्राम किसने शुरू किया और इसका क्या मकसद था, सल्तनत दिल्ली के हुक्मरानों के ख़ानदानों के नाम लिखें। उसके बाद नेक्स्ट है मुगलिया दौर हुकूमत के चार हुक्मरानों के नाम तहरीर करें, मुगलिया सल्तनत के पहले और आखिरी हुक्मरान का नाम लिखें। और लास्ट ये आपने जो एक आयत है उसका तर्जमा तहरीर करना है, इन अल्लाह अला कुल्ली शैइन क़दीर, ठीक है, इसका आपने तर्जमा तहरीर करना है। ये आपका सबक नंबर वन का इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हो गए। अच्छा, उसके अलावा नीचे भी इसके कुछ क्वेश्चंस हैं, आपको मैं स्क्रीनशॉट शेयर कर देती हूँ, वो भी आप लोग देख सकते हैं। अकीदा तौहीद पर दो लाइंस जो आपने तहरीर करनी है, नज़रिया के कितने माख़ज़ हैं वो आपने बयान करना है, बहादुर शाह ज़फ़र का इंतकाल कब और कहाँ हुआ और उनको कहाँ दफन किया गया। उसके बाद ज़कात के मुतल्लिक दो लाइनें तहरीर करें, अख़ुवत किस बात का दर्स देती है, हज क्या है, इस्लाम में कानून की हुक्मरानी से क्या मुराद है, इस्लामी मसावात के मुतालिक अल्लामा इकबाल का कोई एक शेर तहरीर करे, चौधरी रहमत अली ने दो कौमी नज़रिए की वजाहत करते हुए क्या फरमाया, पंडित दयानंद सरस्वती के बारे में आप क्या जानते हैं उसके बारे में भी आपने बताना है। ये थोड़े ज़्यादा ज़रूर है मगर ये कि ये सारे इंपॉर्टेंट है, ये आप लोगों ने लाजमी देख लें, ज़्यादा नहीं 25 या 30 के करीब शॉर्ट क्वेश्चन है। इसलिए इतने सारे बनाए ताकि आपका कोई भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिस ना हो सके। आप लोगों ने ये 30 सारे एकदम से नहीं करने, बेशक आप इसको हाफ करके 15 15 करके डिवाइड करके ये तैयार करें। अभी आपके पास टाइम है, फ्यूचर में आपके पास फिर टाइम नहीं होगा। तो इंशाल्लाह हम नेक्स्ट भी आप लोगों के साथ चैप्टर वाइज आगे भी शेयर करेंगे ताकि आप लोग अपनी तैयारी साथ साथ कर सकें। फ़िलहाल मुझे दें इजाज़त, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।